नमस्कार दोस्तों, चाय और कॉफी के अलावा दुनिया में तीसरी सबसे मशूर डिंक यानि की बीर की लोग प्रियोदा भला किस से चीपी है? हाला कि बीर अधिक पीना सिहत के लिए फायदे मन नहीं होता, लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है कि इसके सिर्फ नुकसानी नुकसान होते हैं, इसके कुछ चौका देने वाले फायदे भी होते हैं, जिनकी बारे में जानकर आपको जरूर हैरानी होगी, तो ये जानते हैं इन उनकी हड्डियां अप्यक्षक्रित मजबूत होती हैं किड़नी के लिए फायदे मन्द फिन्लेंड के शोद करताओं ने अपने शोद के आधार पर दावा किया है कि संतुलित मात्रा में बीर के सेवन से किड़नी में स्टोन का रिस्क उन लोगों के अपिक्ष्या कम हो जाता है जो दूसरी अल्कोईलिक ड्रिंग्स का सेवन करते हैं और उनका मानना है कि बीर में पानी का स्तर अधिक रहता है इसलिए किड़नी के लिए फायदे मन्द होता है दिल के लिए अच्छा अगर बीर संतुलिक मात्रा में पिया जाये तो ये दिल के लिए सेथ मन भी हो सकती है इटली के फाउंडेशन डी रिसेरिया e qura नमक संस्था ने अपने सोध में पाया है कि जो लोग संतुलिक मात्रा में बीर का सेवन करते हैं उनमें दूसरों की अपिर्षा दिल के रोग्यों की आशंग का 31 प्रतिशत तक कम हो जाती है हावर्ट के एक सोध में या माना गया है कि संतुलित मातरम में बियर के सेवन से शरीर में गुड कोलेस्टरॉल बढ़ता है अगला है ऐल्जाइमर से दूर रखना बियर पीनसे एल्जाइमर और डिमेंसिया नमक मानसिक रोगों का खतरा कम हो जाता है 2005 में हुए एक सोध में 11,000 बूरी महिलाओं का अध्यन किया गया जिसके आधार पर उन्होंने इस्तर्थिका खुला सा किया अगला है कैंसर का रिस्क कम होना पूर्टगाल में एक सोध में यह पाया गया कि बियर में मौझूद हेट्रोसाइकिलिक अमीन्स यानि की HCA शरीर में कारसीनोजेन यानि कैंसर पैदा करने वाले हानिकारक तत्त्यों को दूर करने में मदद करता है बीयर में मौजूद चपकर HCA बनाने में मदद करती है बीयर को अगर संतुलित मातरा में पीने से फायदा होता है तो सीमित मातरा का अर्थ है 340 ग्राम की एक या दो ग्लास एक दिन में इससे ज्यादा बीयर पीना सुरशित नहीं होता और इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं तो अई आपको बताते हैं इनके साइड इफेक्ट के बारे में जैसे की उल्जन होना, अपनी भावनाओं को नियंतरत ना कर पाना पी कर कहीं भी गिर जाना आसपास की सुध खो भैटना सास लेने में कटनाई हाइपो थर्मिया यानि की शरीर का तापमा नीचे गिर जाना ब्लट सुगर का नॉर्मल से कम हो जाना उल्टी आना, दिल की धर्कन का अनिमत हो जाना ये सभी साइड एफेक्स ज्यादा बीयर पीने के कारण हो सकती है अगर आप ज्यादा समय से बीयर पी रहे हैं असंतुलित मातरा में तो इसके कई तरह की खतरनात समस्याएं भी हो सकती है जैसे यादास्ट कमजोर हो जाना पैंक्रेस में सोजन पाचन तंतर में कैंसर शरीर में पोशक तत्वों की कमी इत्यादी इत्यादी तो दोस्तों अगर आप पहले से बीयर नहीं पीते हैं तो हमारा ये वीडियो देखकर आपको बीयर पीने की आवशकता बिल्कुल भी नहीं है आप अच्छा खाना खाईए नियमित एक्सराइस कीजिए आपका शरीर वैसे ही अच्छा रहेगा दोस्तों हमने आपको इस वीडियो में बीयर से होने वाले फायदे और नुक्सान दोनों को बारों में बताया तो आपको यह वीडियो क्यासा लगा हमें कमेंट करके ज़रू बताईएगा और हाँ वीडियो का अच्छा लगे तुसे लाइक और शेयर करना ना भूले मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब ठके के लिए धन्यवाद